देश में लॉकडाउन का चौथा चरण जारी है जिसकी मियाद 31 मई को खत्म हो रही है वहीं लॉकडाउन के पाचवे चरण की सुखबुगाहट भी शुरू हो गई है चौथे चरण की समाप्ती से पहले ग्रिह मंत्री अमित शाह ने मोर्चा संभला ग्रिह मंत्री अमित शाह ने 28 मई को राज्यों के मुख्य मंत्रियों से बातचीत की और 31 मई के बाद लॉकडाउन पर राज्यों की क्या राय है और वो आगे क्या सोचते हैं इस पर उनके विचार जाने इस बैठक में 36 गड़ के मुख्य मंत्री भुपेश बगेल ने अपना रुख साफ करते हुए कहा की राज्यों की सीमाएं नहीं खोलनी चाहिए इस बाबत सीमो 36 गड़ ने ट्वीट कर बताया की मुख्य मंत्री भुपेश बगेल ने केंद्री इगरे मंत्री अमित शाह से लॉकडाउन पर होई बादचीत में दोहराया की राज्यों की सीमाएं अभी नहीं खोलनी चाहिए उन्होंने अनरोद किया की रेल और हवाई सेवाओं के बारे में राज्यों से राए लेनी चाहिए बहराल क्या देश में लॉकडाउन 5 लागू होगा और अगर लागू होगा तो उसका स्वरूप कैसा होगा फिलाल सबकी नजरें इसी पर है वीडियो डेस्क अमरुजाला.डाट कॉम